इस वीडियो में मैं आपको spermatogenesis यानी शुक्रजनन, यानी कि <clears throat> पुरुषों में शुक्रजनन किस प्रकार होता है, कहाँ पर होता है, कैसे होता है, इस वीडियो के अंतर्गत मैं आपको यह बताऊंगा। शुक्रजनन है क्या, यानी कि spermatogenesis क्या है, यानी कि शुक्राणुओं का यानी मेल गैमीट का, यानी कि पुरुषों में मेल गैमीट का यानी स्पर्म का निर्माण कहाँ पर होता है, किस तरह होता है, इस वीडियो के अंतर्गत मैं डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले spermatogenesis है क्या? spermatogenesis यानी शुक्रजनन, हिंदी में कहते हैं इसे शुक्रजनन। यानी spermatogenesis is a process in which sperms और male gametes are form in the testes in presence of FSH and testosterone hormone. तो जो spermatogenesis है वो टेस्टिस में होता है। कहाँ होता है? वो टेस्टिस में। ये टेस्टिस होते हैं, इस टेस्टिस में होता है। ये ये जो टेस्टिस होते हैं, ये spermatogenesis कब शुरू होता है? टेस्टिस में स्टार्ट होता है। ये टेस्टिस हैं, इसमें टेस्टिस में seminiferous tubules, seminiferous tubules, seminiferous tubules की जर्मिनल एपिथेलियम सेल्स से, इससे ही सबसे पहले स्पर्म मदर सेल्स बनते हैं। इन्हें कहते हैं प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स या स्पर्म मदर सेल्स बोलते हैं। जर्मिनल एपिथेलियम सेल्स की प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स, जिन्हें स्पर्म मदर सेल्स बोलते हैं, इससे ही आगे चल करके स्पर्म्स यानी मेल गैमीट का निर्माण होता है। पिट्यूटरी ग्लैंड की एंटीलोब से FSH, follicle, FSH follicle stimulating hormone, stimulating hormone और, और टेस्टिस की लीडिंग सेल्स, लीडिंग सेल्स से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, यानी पिट्यूटरी ग्लैंड की एंटीरियर लोब से, एंटीरियर पिट्यूटरी से फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स और टेस्टिस की लीडिंग सेल्स होती हैं उससे टेस्टोस्टेरोन हार्मोन निकलता है। इन दो हार्मोन्स एफएसएच और टेस्टोस्टेरोन, इन दो हार्मोन्स की सहायता से ही ये spermatogenesis होता है। यानी जो spermatogenesis यानी शुक्रजनन होता है वो दो हार्मोन्स, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स की उपस्थिति में होता है। ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन तभी निकलता है जब यौवनावस्था यानी प्यूबर्टी मनुष्य में शुरू होती है, यानी मेल में पुरुषों में होती है, जो 14 साल से लेकर के 18 साल तक, ये 14 साल से शुरू हो जाता है। उसमें spermatogenesis चार अवस्था में होता है। सबसे पहले उसमें होता है मल्टीप्लिकेशन फेज, उसके बाद ग्रोथ फेज, उसके बाद मैचुरेशन फेज और लास्ट होती है स्पर्मियोजेनेसिस और स्पर्मेटोलियोसिस। सबसे पहले अवस्था होती है multiplication phase, multiplication, multiplication phase जिसे गुण प्रावस्था कहते हैं। नंबर टू होती है growth phase, growth phase. Number three होती है maturation phase, maturation phase. Number चार होता है स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मियोजेनेसिस। यानी चार अवस्थाएं होती हैं, multiplication phase, growth phase, maturation phase, spermiogenesis. Multiplication यानी गुण प्रावस्था हिंदी में कहते हैं, ग्रोथ फेज जिसे वृद्धि प्रावस्था कहते हैं हिंदी में, मैचुरेशन फेज परिपक्वन प्रावस्था जिसे हिंदी में कहते हैं, स्पर्मियोजेनेसिस यानी शुक्राणुओं का कायांतरण यानी स्पर्मेटिड का स्पर्म में रूपांतरण। तो इन चारों अवस्थाओं को हम आप डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो होती हैं टेस्टिस की सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स से जो प्राइमरी जर्म सेल्स यानी स्पर्म मदर सेल्स होती हैं। सबसे पहले ये स्पर्म मदर सेल्स यानी प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स कहते हैं इसको, प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स। ये प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स हैं, ये प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स है, इसी से, इसी को हम स्पर्म मदर सेल्स बोलते हैं, यानी स्पर्म मदर सेल्स भी कह सकते हैं इसे, स्पर्म मदर सेल्स। इससे ही ये डेवलप होती हैं आगे को और ये बना देती हैं स्पर्मेटोगोनिया। इन्हें कहते हैं स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोगोनिया।
ये जो स्पर्मेटोगोनिया है, शुक्राणुपूर्व जनन कोशिकाएं कहते हैं, इन्हीं के द्वारा फिर ये इस स्पर्मेटोगोनिया से ही स्पर्म का निर्माण होता है। इस स्पर्मेटोगोनिया में नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो होते हैं वो होते हैं टू एन। टू एन का मतलब यहाँ पर है टू एन बराबर, यानी टू एन का मतलब फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम्स। इसमें स्पर्मेटोगोनिया में इनमें सब में number of chromosomes two N होते हैं। तो जो number of chromosome two N का मतलब ट्वेंटी सिक्स क्रोमोसोम। इसके ये जो स्पर्मेटोगोनिया है इसमें होता है सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन फेज आती है, इसे कहते हैं multiplication phase, multiplication phase, plication phase यानी गुणन प्रावस्था कहते हैं इसे, गुणन प्रावस्था। इस गुण प्रावस्था से सेल बनती हैं जिसमें number of chromosomes two N ही होते हैं, दो सेल्स बनती हैं इस तरह से, दो सेल बनी, दो से, और ये जो होते हैं स्पर्मेटोगोनिया से मल्टीप्लिकेशन फेज में समसूत्री विभाजन द्वारा बहुत सारी सेल्स का निर्माण करते हैं। ये इस तरह और सेल्स का निर्माण हुआ, और सेल्स का निर्माण हुआ इस तरह, यानी कि ये स्पर्मेटोगोनिया से ये मल्टीपल हुआ और ये डिवीजन जो होता है इसमें सब में two N chromosome, number of chromosomes two N, number of chromosomes two N, ये सब में टू एन होते हैं। नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने हैं, two N, two N is मतलब फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम होते हैं। समसूत्री विभाजन द्वारा स्पर्मेटोगोनिया बहुत सारी कोशिकाएं बनाती है। इनमें से कोई सेल एक ग्रोथ, दूसरी अवस्था होती है ग्रोथ फेज, यानी इसे कहते हैं वृद्धि प्रावस्था हिंदी में। इसमें क्या होता है, ये कोशिका एक डेवलप होते बड़ी हो जाती है और नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स भी इसमें टू एन ही होते हैं। तो इस जो ये कोशिका जो होती है ये ग्रोथ फेज में ये एक कोशिका आगे डेवलपमेंट के लिए, आगे विभाजन के लिए ये अपने आप को प्रिपेयर करती है। और इस अवस्था में बहुत सारे प्रोटीन्स, एंजाइम, हार्मोन्स जितने भी यार जो डिवीजन के लिए आवश्यक होते हैं सेल्स के लिए, वो सब एकत्रित हो जाते हैं और वो सब उसका ये इकट्ठा करके अपने आप को डेवलप करती है। और ये जो होती हैं स्पर्मेटोगोनिया, वो इसे कहते हैं फिर बनाती है, यानी स्पर्मेटोगोनिया जो सेल्स बनाते हैं इसे कहते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट।
ये भी बनते हैं और भी बनते हैं, यहाँ पर एक ही शो की जाएगी।
इसमें number of chromosomes two N होते हैं। अब इसके बाद इससे फिर डिवीजन होता है और ये कोशिकाएं बनती हैं टू और ये जो कोशिकाएं होती हैं यानी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में एक डिवीजन होता है और इसे कहते हैं हम meiotic division, first meiotic division, first meiotic division, पहला अर्धसूत्री विभाजन, हिंदी में अर्धसूत्री विभाजन, पहला अर्धसूत्री विभाजन होता है और इससे बनती हैं दो कोशिकाएं, उन्हें कहते हैं secondary spermatocyte. Spermatocyte, secondary spermatocyte. ये दोनों कोशिकाएं होती हैं। अब क्योंकि ये जो डिवीजन होता है मियोटिक डिवीजन होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है, तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स इसमें हो जाते हैं एन। एन का मतलब है 23 क्रोमोसोम्स, यानी 46 के हाफ क्रोमोसोम्स रह जाते हैं। तो सेकंड स्पर्मेटोसाइट होती हैं और नंबर होती हैं, उनमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं एन का मतलब 23 क्रोमोसोम्स। ये जो फिर इसमें फिर से इसमें डिवीजन होता है, इन दोनों में डिवीजन के बाद एक चार सेल्स बनती हैं इस तरह से, सेल बनी चार, इनमें भी number of chromosomes N division, ये सेकंड मियोटिक डिवीजन होता है, meiotic M E secondary meiotic division. लेकिन ये जो होता है वो समसूत्री प्रकार का होता है, समसूत्री, ये जो डिवीजन होता है समसूत्री विभाजन होता है। ये फर्स्ट देखेंगे प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में फर्स्ट डिवीजन हुआ वो असूत्री प्रकार का होता है, जिससे दो कोशिकाएं बनती हैं जिन्हें कहते हैं सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, जिनमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स एन रहते हैं, यानी नंबर ऑफ क्रोमोसोम की संख्या 23 होती है। दूसरा मियोटिक डिवीजन होता है जिससे चार सेल्स बनती हैं, उसे कहते हैं सेकंड मियोटिक डिवीजन, यानी वो जो डिवीजन होता है समसूत्री विभाजन होता है। इन्हें कहते हैं स्पर्मेटिड्स, स्पर्मेटिड्स शुक्राणु पूर्व कोशिका। ये जो स्पर्मेटिड्स हैं, इस पूरी अवस्था को, इस तीनों अवस्था को, यहां तक की अवस्था को हम कहते हैं मैचुरेशन फेज। क्या कहते हैं? मैचुरेशन फेज, मैचुरेशन फेज। तो तीन अवस्था हुई, मल्टीप्लिकेशन फेज, ग्रोथ फेज और फिर मैचुरेशन फेज। इसके बाद स्पर्मेटिड्स में बहुत सारा चेंजेस होता है और चेंजेस के बाद ये स्पर्म सेल्स का निर्माण कर देती हैं।
ये क्रोम एक्रोसोम, इन्हें कहते हैं स्पर्म। इसे प्रोसेस को कहते हैं स्पर्मियोलियोसिस, स्पर्मियोजेनेसिस भी बोला जाता है, स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मियोजेनेसिस या स्पर्मेटोलियोसिस, इन्हें कहते हैं स्पर्मियोजेनेसिस या स्पर्मेटोलियोसिस। तो ये जो प्रोसेस हुआ इसके द्वारा, ये जो प्रोसेस है फोर्थ, इसमें क्या होता है, इसके बाद स्पर्म्स, ये जो बनेंगे स्पर्म्स बोलते हैं, स्पर्म्स और मेल गैमेट्स, स्पर्म और मेल गैमेट्स बनते हैं। ये सारा का सारा प्रोसेस spermatogenesis कहलाता है। तो संक्षेप में मैं आपको फास्ट बता दूं कि spermatogenesis जो मेल के यानी पुरुषों की टेस्टिस में होता है, जो F S H follicle stimulating hormone जो पिट्यूटरी की अग्रपाली से निकलता है, और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो टेस्टिस की लीडिंग सेल से निकलता है, जो जबकि ये उस समय निकलता है जब यौवनावस्था प्रारंभ होती है, तो उस समय spermatogenesis होता है, जिसमें प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स या स्पर्म मदर सेल्स जो होती हैं वो बनाकर स्पर्मेटोगोनिया बनाती हैं। वो स्पर्मेटोगोनिया मल्टीप्ले, मल्टीपल होकर के बहुत सारी सेल्स बनाती हैं। इस फेज को कहते हैं मल्टीप्लिकेशन फेज, जिसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स 20 होते हैं। इसके बाद ये स्पर्मेटोगोनिया वृद्धि करके, क्योंकि आगे उसे डिवीजन होना होता है, वो ग्रोथ कर जाती हैं और लार्ज हो जाती है, उसे हम ग्रोथ फेज कहते हैं, और ये बना देती हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। इसमें बहुत सारे चेंजेस होते हैं, क्योंकि सेल को डिवीजन के लिए बहुत सारी चीज़ों की, प्रोटीन्स की, हार्मोन्स, एंजाइम्स और सारी चीज़ें की बहुत सारे पोषण, न्यूट्रिशन की आवश्यकता होती है। उस समय ये कलेक्ट करती हैं। इसके बाद आती है फिर प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में डिवीजन होता है, फर्स्ट मियोटिक डिवीजन कहते हैं उसे, अर्धसूत्री विभाजन होता है, और वो बना देती हैं ये सेकंड स्पर्मेटोसाइट। ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनी, यानी कि वृद्धि प्रावस्था के स्पर्मेटोसाइट प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनती है। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के बाद ये फिर डिवीजन होता है, जिसे अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं, यानी फर्स्ट मियोटिक डिवीजन से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनती हैं। और ये जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनते हैं, बनती हैं, और सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में जो भी होते हैं नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स वो होते हैं आधे, एन ट्वेंटी थ्री। ये फिर डिवीजन होकर के फिर बनाती हैं जो सेकेंडरी मियोटिक डिवीजन कहते हैं उसे, और ये बना देती हैं स्पर्मेटिड्स। इसमें जो दूसरा विभाजन होता है वो होता है समसूत्री विभाजन होता है। इसके बाद बहुत सारी चेंजेस के बाद डायरेक्ट स्पर्म्स का निर्माण होता है।
जिस प्रोसेस को स्पर्मियोजेनेसिस यानी कि स्पर्म पूर्व कोशिका, स्पर्म कोशिकाओं का निर्माण हो जाना, यानी स्पर्म कोशिकाओं का फाइनल निर्माण होना, स्पर्म्स या मेल गैमेट कहते हैं।